हेलो थ्रियन फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। चैनल पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा तो उसे प्रेस कर देना, लाइक का बटन दिख रहा होगा तो उसे भी प्रेस कर देना, और हाँ सब्सक्राइब तो ध्यान से कर देना चैनल को। इसलिए नहीं कि मैं कह रहा हूँ, इसलिए क्योंकि तुम लोगों को करना है यार। अब तुम लोगों को काम मैं तो करूँगा नहीं, ये तो तुम ही लोगों को करना है, है ना? और मैं हमेशा अपना काम करता हूँ तो तुम लोग भी अपना काम पूरा कर दो। तो अब चलते हैं सीधा ही पिछले एपिसोड पे और बात कर लेते हैं कि पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। आई थिंक पिछला एपिसोड काफ़ी शानदार था, जहां हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जियो यान की जो पलटन थी निकल चुकी होती है एशियंट गेट की तरफ, जहां पे जियो यान देख रहा होता है एशियंट गेट के सामने एक व्हील की तरफ। साथ ही यहाँ पे जब बाकी के सभी लोग भी व्हील की तरफ देखते हैं तो वही फैंग कहता है कि वहाँ मत देखो वरना तुम लोग की सोल वहाँ फंस जाएगी और तुम लोग पपेट में बदल जाओगे। जो देखकर सभी लोग अपनी आंखें बंद कर लेते हैं और पीछे हट जाते हैं। दूसरी तरफ जो यान अभी भी उसी व्हील की तरफ देख रहा होता है और जोयान की नज़रें नहीं हटती। जो देखकर वही फैंग को लगा था कि जो यान तो गयो, वो सबसे कहता है इस बेवकूफ़ की तरह हरकतें मत करना, जिसके बाद बाकी सभी लोग तो पालथी मारकर बैठ चुके होते हैं। दूसरी तरफ जोयान उस व्हील के अंदर जाता है तो जो यान की जो विल पावर होती है वो मिलती है मोर्टल मोस्ट एसेंट वर्ल्ड की विल पावर, यानी कि जैसे सेनेक्सी की जो वर्ल्ड कोई या वर्ल्ड पावर है वो है ओल्ड झान, वैसे ही यहाँ की भी कोई होगी। तो वो जोयान से प्रॉमिस करती है कि देखो यार हमारी मदद वदद कर दो, हम तुमको कोई दे देंगे और अपनी डिज़ायर का मैं एक पार्ट यानी कि एक क्लस्टर आपको दे दूंगी। जो देख के जॉन कहता है हाँ अगर ऐसा है तो फिर मैं तो इसकी मदद ले सकता हूँ, सेनेक्सी में कभी पंगा वंगा हुआ। जो देख के जॉन कहता है ठीक है सीनियर, मैं अपना ट्राई करेगा आपकी मदद करने का, देखो क्या होता है, जो भी होगा देखेगा पुन। क्योंकि जॉन को पता था ऐसे में वो यहाँ पे इमॉर्टल गॉड लेवल पर ब्रेक थ्रू करने में भी कैपेबल हो सकता था। दूसरी तरफ वहाँ पे वेई फैंग कहता है कि अब जो यान को अपने साथ एशियन वर्ल्ड में ले जाना सही नहीं होगा। जो देखकर जोंगू कहता है ठीक है मास्टर इसको यहीं छोड़ देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। दूसरी तरफ तभी अचानक जॉन अपनी आंखें खोलता है और सबको क्रॉस लेग बैठे हुए देखकर जॉन भी क्रॉस लेग बैठ जाता है। जो देखकर इनकी फटकर फ्लावर पॉट हो जाती है, बेफैंग झूठ बोला साला। तभी जॉन खड़ा होकर कहता है वो वो मैं मैं बस इसे देख रहा था, अचानक मुझे लगा कि मेरी सोल इसके अंदर चली गई, फिर मेरी सोल इससे बाहर आ गई। जो देखकर सभी लोग वेई फैंग की तरफ देखते हैं तो वेई फैंग कहता है वो वो होते हैं कहीं कहीं कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और टैलेंटेड लोग, बट ऐसा करने की कोशिश मत करना। सभी को वेई फैंग में भरोसा होता है क्योंकि वो जानते थे वेई फैंग कभी झूठ नहीं बोलेगा। एपिसोड मैंने वही एंड किया था तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो थ्री फैमिली आ जाओ देखते हैं इस एपिसोड में क्या होगा। लाइक से सब्सक्राइब मार देना। शुरू करते हैं बिना किसी बकवास के, आ जाओ। तो जो यान को ठीक होता हुआ देखकर यहाँ पे जोंगू रिलैक्स फील कर रहा होता है, क्योंकि जो यान अगर आगे रास्ते पर नहीं होता तो मॉर्टल मोस्ट एसेंट ऑर्डर के साथ वो कभी भी इसके अंदर इंटर होने के बाद सेफ महसूस नहीं करता और तब तक वो एसेंट गेट के अंदर सचमुच तोप के चारे में बदल जाता, जहां उसे हर कोई आकर पेल कर चला जाता। जैसे जैसे कंपस आगे बढ़ रहा होता है धीरे धीरे लाइट व्हील बड़े से घेरे में बदलता जा रहा होता है और धीरे धीरे उनके चारों तरफ अजीब से चेंजेस होना शुरू हो चुके होते हैं।
जब वो इस एशियन गेट को देखता है तो वो तुरंत ही कहता है, ये वो नहीं है जिसे मैंने सोचा था, यहाँ तो कोई गेट ही नहीं। जॉन अपने चारों तरफ देखता है और पिछली मुलाकात के साथ मिलकर उसे पता था इमॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड की जो डिजायर थी उसके साथ बातचीत में उसके सामने जो लाइट व्हील दिखाई दिया था वो इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियन वर्ल्ड से रिलेटेड टाइम रिवर है। साथ ही एशियन गेट का जो ओरिजिन है शायद वर्ल्ड बैरियर से अनब्रेकेबल तरीके से जुड़ा हुआ है, जो पावरफुल लोगों को यहाँ आने के लिए अट्रैक्ट करता है। साथ ही इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियन वर्ल्ड की डिजायर उन स्ट्रॉन्ग लोगों को अपनी तरफ करने की पूरी कोशिश करेगी जिसे वो स्ट्रॉन्ग समझती है। साथ ही उसके लिए वो ऑब्वियसली शर्तों का भी इस्तेमाल करेगी और वो देखना चाहेगी कि क्या कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग पर्सन है जो इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियन वर्ल्ड के लक को बदल सकता है। और ये एक अच्छा जाल डालने का बेस्ट तरीका था। हालांकि यह कंफर्म नहीं है कि जोयान के दिल के जोयान के दिल में हालांकि एक थॉट है कि ये टाइम रिवर यहाँ दिखाई देती है और एशियंट गेट यहाँ दिखाई दे सकता है, तो इसके मोटिव को अभी भी क्लियर तौर पर देखा जा सकता है। और ये सिर्फ ये चाहता है कि हम दुनिया भर से स्ट्रॉन्ग लोगों को इकट्ठा करें। साथ ही इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड ऐसे काम कर रहा है और अपनी प्रॉब्लम को हल करने का रास्ता खोज रहा है और पूरी उम्मीद इस पर लगाई हुई है ये दिखाने के लिए पर्याप्त है कि इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड वास्तव में अब अपने पाथ के लास्ट एंड में है और वो केवल तभी तक दुनिया के रिसोर्सेज को खत्म होता देख सकते हैं जब तक कि दुनिया के बैरियर्स को वापस से रिपेयर नहीं कर लिया जाता, क्योंकि अगर ये बैरियर रिपेयर नहीं हुए तो रिसोर्सेज तो छोड़ो, पूरा का पूरा एशियंट वर्ल्ड ही तबाह हो जाएगा। हालांकि luckily immortal monster ancient world में अभी तक अदर किसी भी वर्ल्ड का अटैक नहीं हुआ है। ताइक्सू का जो टारगेट है वो सेनेक्सी है, इसीलिए वो फिलहाल इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड के बारे में चिंता नहीं कर सकता। लेकिन भले ही इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड में अदर वर्ल्ड्स ने काफी बड़े पैमाने पर अटैक नहीं किया हो, लेकिन अगर चीजें इसी तरीके से चलती रही तो रिसोर्सेस अपनी लिमिट तक पहुंच जाएंगे और इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियंट वर्ल्ड अपने आप ही ढह जाएगा, क्योंकि रिसोर्सेज के बिना एक स्ट्रॉन्ग पर्सन कभी भी बॉन्ड नहीं हो सकता और अगर बॉन्ड होता भी है तो वो कभी भी स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकता, यहाँ तक कि एम्पायर इमॉर्टल या गॉड इमॉर्टल लेवल तक भी नहीं पहुंच सकता। और जब तक वो इस लेवल तक नहीं पहुंचते इस वर्ल्ड को प्रोटेक्ट कर पाने के लिए वो खड़े भी नहीं हो पाएंगे, जिसका मतलब है कि इस वर्ल्ड का डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए ज्यादातर लोग जो कि कम पावर वाले डाउजियाना और फाइटिंग गॉड है, उन्हें अभी तक ये एहसास भी नहीं हुआ था कि कितना खतरनाक खतरा आ रहा है। इसलिए जब आप कंपसों की तरफ देखते हैं तो आप देख सकते थे कि इनमें से ज्यादातर लोग अदर वर्ल्ड से हैं और एशियन वर्ल्ड के इमॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड के लोग बहुत कम क्वांटिटी में हैं। साथ ही लाइट व्हील के अंदर एंटर करने के बाद सभी जो कंपस होते हैं उनकी स्पीड ऑब्वियसली कम हो चुकी होती है। ऐसा नहीं था कि वे जानबूझकर धीमे हो गए थे, बल्कि यहाँ पे एक पावरफुल फोर्स होती है जो उन्हें स्लो कर रही होती है और हर किसी की स्पीड को कंट्रोल कर रही होती है। इमॉर्टल डेमन टोकन रखने वाला कोई भी पर्सन अकेले या एक टीम के साथ एशियन गेट के साथ इंटर हो सकता है। साथ ही एक इमॉर्टल एशियन डेमन टोकन केवल पांच लोगों को एंटर होने की इजाजत देता है और आप यहाँ ऑल एंड डेमन वर्ल्ड से हैं तो आपको एक काम दिया जाएगा। अगर आप ये काम पूरा कर सकते हैं तो हेवन डेमन रियलम ऑब्वियसली आपके साथ बुरा बिहेव नहीं करेगा और इनाम होगा दो लाख कंट्रीब्यूशन पॉइंट। इस टाइम पे लुइया सभी के सामने खड़ी होकर अनाउंस करती है, जो सुनकर तो सभी लोग हैरान हो चुके होते हैं कि क्या दो लाख कंट्रीब्यूशन पॉइंट ये सुनकर तो सभी की खड़ी हो चुकी होती है खटिया, क्योंकि ये अब कोई छोटी राशि नहीं थी और इतने के लिए न जाने कितने डिवाइन स्लैब्स को पकड़ना होगा। मतलब अगर स्ट्रांग नहीं है तो आप इतनी राशि में काफी सारे डिवाइन स्लैब्स खरीद सकते हैं। तभी सभी लोग तुरंत ही पूछे आखिरकार वो मिशन क्या है, क्योंकि सभी क्यूरियस थे। लेकिन लुइया ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उसके हाथ में हल्का सा फ्लैक्चुएशन होता है और सभी के हाथों में एक एक चीज उड़ जाती है। सभी के पास ऐसा लग रहा होता कि अलग अलग काम थे, कुछ के काम एक जैसे थे। जिसके बाद लुइया तुरंत कहती है अगर आप इन्हें पूरा कर सकते हैं तो आपको हेवन डेमन रियल्म से पुरस्कार मिलेगा। सभी लोग अपनी जेट स्लिप को चेक करने के लिए तुरंत ही एसेंट गेट के अंदर जाने का इंतजार कर रहे होते हैं। लुइया तुरंत ही कहती मैं सभी आप, मैं आप सभी के अच्छे कामों की कामना करती हूँ। जोंगू ने ऑब्वियसली अपने हाथ में जेट स्लिप को पकड़ रखा होता है और मुट्ठी बांध ली होती है और लुइया को प्रणाम किया होता है। वो तुरंत ही कहता है गॉड लुइया, अब हमें एसेंट गेट में कैसे एंटर करना होगा। जिसके बाद लुइया चुप हो जाती है और कुछ नहीं बोलती और कोई भी कुछ नहीं बोलता और सभी लोग शांति से ऊपर देख रहे होते हैं। और ऑब्वियसली ये भी एक ऐसी चीज है जिसके बारे में हर कोई क्यूरियस था, क्योंकि कंपास की जो स्पीड होती लगभग स्टेबल हो गई थी और उनकी प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन व्हील के नीचे थी, जहाँ पे एक गोल्डन चमकती हुई रिवर होती है जो उनके सिर के ऊपर और पैरों के नीचे लटकी हुई थी। साथ ही ये जहां तक देखे वाइट काफी बड़ा था, जहां तक नजर जा रही थी केवल बिखरे हुए डायरेक्शन पॉइंट होते हैं। साथ ही जब तक लुइया ने कुछ नहीं कहा सभी लोग इंतजार कर रहे होते हैं और वेट कर रहे होते हैं। तभी लुइया तुरंत ही कहती है अभी वेट करो। हालांकि इंतजार अभी ज्यादा देर तक नहीं था कि अचानक ही रिवर से एक गोल्डन लाइट दिखाई देती है और ऐसा लगता है कि यह गोल्डन लाइट में अपनी स्पिरिचुअलिटी है जो हवा में मंडराता हुआ महसूस हो रही होती है, मानो यह कोई ऑप्शन चुन रही हो। तभी कोई अचानक ही किनारे से चिल्लाते हुए कहता है लाइट सिलेक्शन स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही आवाज आती है हर कोई तुरंत ही आसमान की तरफ देखता है। यहाँ बहुत सारी गोल्डन लाइंस होती हैं, मतलब लाइट्स होती हैं, जो एक साथ फ्यूज होते हुए टेन गोल्डन लाइट्स में बदल चुकी होती हैं। और ये लाइट की जो रेज होती है घूम रही होती है जब तक ये कंपास पर नहीं पड़ती, और अगले ही पल कंपास से अचानक ही गोल्डन लाइट फूटने लगती है जो नीचे की गोल्डन रिवर से जुड़ गई होती है और एक पल में कंपास पर खड़ी हुई फिगर गोल्डन लाइट में गायब हो चुकी होती है। ये गोल्डन लाइट लगातार चमकने लगती है और वास्तव में तीन गोल्डन लाइट वहां पर जाती है जहां पर कंपास में जो यान होता है। हालांकि इन तीन लाइट्स को देखकर वैन क्यांग काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहा होता है, उसकी आंखें एकदम ग्लोइंग होती हैं और चेहरे पर एक ब्राइट इंप्रेशन। उसे पूरा विश्वास था कि यहाँ तीन गॉड लॉर्ड्स को छोड़ने के बाद सबसे पावरफुल पर्सन वही है। इसने यह उसने अपने हाथों को छाती पर क्रॉस करके रखा हुआ होता है कि ये लाइट तो उसे सेलेक्ट करेगी ही और उसकी राय में वही नंबर वन है। साथ ही होता भी यही है, यह गोल्डन लाइट धीरे धीरे उसी की तरफ दौड़ रही होती है, जो देखकर वेंकियान स्माइल करता है कि ये लाइट उसकी तरफ आ रही है। साथ ही वेंकियान उस जगह से ज्यादा दूर नहीं था जहां झोंगू और जोयान खड़े हुए थे। साथ ही इस लाइट को अपना तरफ आता हुआ देखकर वेकियान अचानक ही स्माइल, वैन कियांग अचानक ही स्माइल करता है और अपने दोस्तों को रिस्पेक्टेडली ग्रीट करते हुए जैसे वो अलविदा कह रहा हो, उसके चेहरे पर फुल प्राउडफुल इंप्रेशन और फुल दिखावा होता है। तब यह बुम की आवाज आती है और ये लाइट अचानक ही सक्शन फोर्स जनरेट करके वेंकियान को साइड में हटाती है और यही कह रही होती है साइड हटना बे अंधे, दिखाई नहीं दे रहा, आगे जा रही हूँ, चल चूतिए। और ये सीधा ही आगे निकल जाती है। वेंकियान का चेहरा अचानक ही ठिठक गया होता है कि क्या ये गोल्डन लाइट उसे नहीं बल्कि झोंगू के लिए जा रही थी।
इस लाइट ने झोंगू जोयान और बाकी लोगों को चूज किया था जो ज्यादा दूर नहीं होते। और इस टाइम पे झोंगू इमॉर्टल मास्टर एसेंट ऑर्डर को उठाता है और बैंक कियांग को देखता है। साथ ही इस टाइम पे गोल्डन लाइट में झोंगू बिना कुछ दिखावा किए बैन कियांग के ऊपर जोर जोर से हंस रहा होता है। ले ले, खा ले, हो गया, निकल गई है कड़ी, चल चूतिया। झोंगू के मजाकिया आवाज कंपस में गूंजती रहती है जब तक कंपस पर चार फिगर के साथ यह गोल्डन लाइट गायब नहीं हो गई होती, जिसके बाद यह हंसी गायब होती है। कंपस पर बैन कियांग और बाकी के चेहरों पर अब स्माइल नहीं होती। वे ये पता नहीं लगा सके थे कि आखिरकार इस लाइट ने झोंगू को क्यों चुना। क्या एक थर्ड स्टेप का एम्परर इमॉर्टल लेवल उनसे ज्यादा वर्दी है? लेकिन केवल झोंगू ही समझ सकता था कि इस लाइट ने उसे क्यों चूज किया। उसे पता था इस लाइट ने उसे नहीं बल्कि जो यान को चूज किया है। और घुन के साथ सिंघाड़ा भी पिसता है, सिंघाड़े के साथ गेहूं के साथ सिंघाड़ा पिसता है, घुन के साथ सिंघाड़ा, अब ऐसी तैसी में जाओ, सोने के साथ पीतल भी बिक गया। हाँ ये सही है। दूसरा जुआन इतना ज्यादा कमिटेड होकर खड़ा होकर लाइट व्हील को देख रहा था तो इनमें से एक या दो ने यह समझ लिया था कि इस गोल्डन लाइट का जो डिसीजन है एकदम डिसाइडिंग है और बिना किसी हिचकिचाहट के, जिससे लोगों पर जिससे लोगों को अब इस पर संदेह करना पड़ रहा था। युआन की खूबसूरत आंखें भी ऊपर उठी हुई होती हैं और जोंगू और बाकी लोगों को गायब होता हुआ देख रही होती है तो उसकी आंखों में काफी हैरानगी होती है और वो तुरंत ही कहती है, ये व्यक्ति सरल नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि वो इमॉर्टल मोस्ट एसेंट वर्ल्ड के डिजायर के साथ बात करने में कैपेबल है और उस टाइम पे वो स्टेबल खड़ा था क्योंकि वो उससे बात कर रहा था। ये समझदार लड़की है। युआन अपने दिल में सोच रही होती है और उसने अपना शक सो करने की हिम्मत नहीं की होती। उसकी आंखें जल्दी ही वापस से शांति पे लौट आई होती हैं और थोड़ी देर झिझकने के बाद दूसरी गोल्डन लाइट नीचे निकलती है, जिसने नीचे आकर दूसरे पर्सन को घेरा होता है। लेकिन यह बैंक की आंग नहीं था बल्कि जूलोंग था, जिसके पीछे निंग्याओ खड़ा हुआ होता है। यानी कि दूसरे दौर पर भी उन्हें चूज नहीं किया गया था, जो देखकर बैंकियांग नाराज हो गया होता है कि उन्हें दो दो बार हार का सामना करना पड़ा था, भला वो इतना गुस्सा कैसे बर्दाश्त करता। तीसरी गोल्डन लाइट ने आखिरकार बैंकियांग को चुना, जिससे उसका चेहरा बेहद उदास होता है और झोंगू की हंसी अभी भी उसके कानों में गूंज रही होती है। वो तुरंत ही कहता है, झोंगू बेहतर होगा कि तुम मुझे मत मिलो, अगर तुम मिले तो तुम्हें हंसना पसंद नहीं होगा, मैं तुम्हारा मुंह फाड़ दूंगा। जो यान तेरी बुझ फाड़ देना है। मतलब हर एक बंदा अंडे के छिलके से निकल के आ रहा है और गुंडा बन के घूम रहा है। अंडे में ही गुंडे पैदा हो रहे हैं साले, बड़े तो हो जाओ बहन के घोड़ों। जहां तक बाकी टीमों का सवाल है, इन तीन के गायब होने के बाद थोड़ी देर के इंतजार के बाद एक एक करके उन्हें चूज किया जा रहा होता है और इन्हें भी समझ में आ गया होता है कि चूज किया जाना इतना आसान नहीं है। यहाँ पे जोंगू और जोयान जो सबसे पहले गोल्डन लाइट में डूबे थे, उन्हें ऐसा महसूस हुआ मानो इस टाइम पे उनकी बॉडी और सोल अलग हो चुकी हों और वे अपनी बॉडी को इस लाइट व्हील के अंदर तैरता हुआ देख सकते थे, जैसे उनकी सोल उनकी बॉडी को देख रही हो। और इस फीलिंग ने उन्हें लगभग चक्कर में डाल दिया होता है। हालांकि इस जगह पर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कुछ भी पता नहीं चल रहा था। इस टाइम पे ऐसा लग रहा होता जैसे इन्हें टुकड़ों में काटा जा रहा हो, लेकिन ये फीलिंग जो यान के लिए कुछ भी नहीं थी, क्योंकि जान वर्ल्ड ट्री के मदद से अदर वर्ल्ड्स में ट्रेवल कर चुका था और ये फीलिंग उसके कंपैरिजन में ना के बराबर थी, क्योंकि वर्ल्ड ट्री से ट्रेवल करना लगभग दस गुना ज़्यादा अधिक मज़बूत होता है। साथ ही ये एहसास लॉन्ग टाइम तक नहीं रहता और जल्दी ही उन चारों को महसूस होता है कि उनकी सोल और बॉडी तुरंत ही वापस से फ्यूज हो चुके हैं और उनके सामने की हर चीज सीधे ही अचंभे में स्टेबल हो चुकी होती है। इसके अलावा एक साथ ट्रेवल करने वाले ये चार लोग अलग नहीं थे, बल्कि एक ही जगह पर थे और इस टाइम पे वे जहाँ थे वहाँ से चारों ओर देखने पर केवल बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही होती है। बर्फीली ठंडी हवा चल रही होती है यहाँ। सब कुछ ग्लेशियर से ढका हुआ होता है, जैसे कि कोई जीवित प्राणी हो ही ना। नीचे देखने पर वे इस दुनिया के गुंबद पर खड़े थे। इसे ग्लेशियर आइलैंड के ऊपर ऐसा लग रहा होता है मानो सब कुछ जम गया है, लेकिन इसी टाइम पे ग्लेशियर अचानक ही तेज़ी से पिघलना शुरू हो जाते हैं और जियान और बाकी के लोग जो कि ऊंचाई पर होते हैं वो देखते हैं यहाँ पे एक डेड साइलेंस होता है जो धीरे धीरे ठीक हो रहा होता है। ऐसा लग रहा होता है जैसे टाइम पीछे की तरफ़ जा रहा हो और अगरबत्ती के आधे जलने जितने टाइम के अंदर चारों लोगों की आँखों के सामने सब कुछ तेज़ी से घूम चुका होता है, मानो पूरी दुनिया ने अपनी लाइफ पावर वापस पा ली हो। और उसी समय चारों के दिल में खतरनाक खतरा पैदा होता है। उन्होंने अभी जो देखा वो टाइम की उलटफेर नहीं थी, बल्कि किसी टाइप का पावरफुल बैटल स्किल था। और इससे पहले कि वो रिएक्ट कर सके और उनकी बॉडी हिल सके, वे जम गए होते हैं और कोल्ड लाइट की एक रेज निकलती है जो बेहद तेज स्पीड के साथ उनकी तरफ़ दौड़ रही होती है, जो कि एयर और स्नो के चार पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट एरो होते हैं। हालाँकि तीन फिगर तभी बाहर निकलती है और उनमें से बचने वाला पर्सन केवल जोयान होता है। जोयान ने पहले रिएक्शन लिया होता है और एट स्टार ओरिजिन गॉड के साथ फ्यूज हो चुका होता है। साथ ही अपनी बॉडी को कंट्रोल करते हुए जोयान इससे फ्री होने के लिए पावरफुल एनर्जी और ब्लड का यूज़ करता है और जोयान की आँखें एकदम कोल्ड हार्ड होती है और उसकी बॉडी अचानक हिलकर गायब हो चुकी होती है, जिसके बाद दूर पर एक तेज आवाज़ आती है और सामने ये जो प्लेस होता है काफ़ी ज़्यादा तेज स्पीड के साथ ढह गया होता है। आसपास का एरिया एकदम उजाड़ हो चुका होता है और कुछ ही दूरी पर जॉन एक फिगर के साथ जोरदार टक्कर में उलझा हुआ होता है, जिसके बाद वो बंदा तुरंत कहता अगर तुम मेरे ग्रेट रियलम में अतिक्रमण करने की हिम्मत करते हो तो तुम्हें इसकी कीमत तो चुकानी ही होगी और अतिक्रमण की कीमत है तुम्हारी जान, तुम्हें इसकी कीमत अपने जीवन से चुकानी होगी। जॉन के सामने जो सीरियस आवाज़ आ रही होती है उसके सामने व्हाइट कलर के कपड़े पहने हुए आईब्रो पर बर्फ़ जैसे टुकड़े का निशान लिए एक फिगर होती है और जैसी ही आवाज़ गूंजती है एकदम कोल्ड एयर का झोंका जो यान की तरफ़ आता है और आसपास सब कुछ जमा देता है। जॉन का चेहरा एकदम शांत होता है और वो ठंडी हवा उस पर गिरी होती है और बॉडी पर अचानक ही फ्लेमें अपेयर होती है और ठंड की लंका लगा देती है। दूसरा सामने वाला जो पर्सन था वो सिर्फ़ एक फोर स्टेप एम्परर मॉडल था। जॉन तुरंत ही कहता है, मैं जानना चाहता हूँ कि तुम क्या सोचते हो और किस हद तक बकवास कर रहे हो। जिसके बाद जॉन अपने पैर के तलवे के साथ आगे बढ़ता है और मुक्का मारने से पहले अपनी पांचों उंगलियों को कसते हुए एक फिस्ट क्रिएट करता है और पावरफुल अटैक चारों तरफ एक एयर में शॉक वेव जनरेट कर रहा होता है, जो देखकर सफेद कपड़े पहने हुए ये जो पर्सन होता है वो जो यान की तरफ देखता है और अचानक ही उसकी आईब्रो पर आइस का जो निशान होता है वो तुरंत ही ब्रेक हो जाता है और बॉडी से एक कोल्ड एयर फूट पड़ती है, मानो यहाँ सब कुछ जम गया हो। और ठंडी एयर ने जो यान को भी घेरा होता है, लेकिन जोयान अभी भी अनइफेक्टिव होता है और आराम से आगे बढ़ रहा होता है और पलक झपकते उसके सामने आ चुका होता है। साथ ही जॉन का हाथ पहले से ऊपर उठ चुका होता है, लेकिन इससे पहले कि जॉन की फिस्ट चलती, जॉन के हाथ से प्रोड्यूस हो रही थंडर और पावर को देखकर ये सफेद कपड़े पहने हुए वाला बंदा पसीने से तरबतर हो गया होता है और तुरंत कहता बाबा भाई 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 सुनना भाई, पार्टी ले लियो यार, भाई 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 मुझे कुछ कहना है। आखिरकार इस सफेद झोपड़ी वाले बंदे को पावर का डिफरेंस इंटर समझ आ चुका होता है। उसे पता होता है कि अगर ये पंजा पड़ गया तो ये मामा गंजा हो ही जाएगा, या हो सकता है गंजा ही गायब हो जाए। यहाँ तक कि अपनी पूरी ताकत के साथ भी वो इस पंच का सामना नहीं कर सकता। लेकिन दया की भीख मांगने के बावजूद भी ये पंच नहीं रुकता, जो देखकर सफेद झोपड़ी वाला ये बंदा अपने खोपड़े के सामने हजार आई सील्ड क्रिएट कर देता है। दूसरा जैसे जॉन की फिस्ट अटैक गिरती है, ये जो सील्ड होती हैं लेयर बाय लेयर टूटना बिखरना शुरू हो चुकी होती हैं और जो यान का फिर सीधा ही सफेद बागे वाले की खोपड़ी की तरफ बढ़ रहा होता है। साथ ही इस पावरफुल पावर ने उसे पीछे की तरफ धकेल दिया था। साथ ही जो यान बहुत तेज होता है और एक पल में सफेद लबादे वाले पर्सन के पास पहुंच चुका होता है और उसकी छाती पर फिर से मुक्का मारा होता है, जिससे इसके मुंह से काफी सारा ब्लड निकलता है और छाती पूरी तरीके से जख्मी हो चुकी होती है और बंदा काफी ज्यादा एम्बेरस लग रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है भाई एक मिनट रुको, ये सिर्फ एक गलत फहमी है, मेरे पास हेवनली रियलम का एक मैप है, मैं ये तुम्हें दे दूंगा ताकि हम दोस्त बन सके। और इतना कहने के बाद उसने दर्द से अपनी छाती को ढक लिया होता है। हालांकि यह कोई घातक चोट नहीं थी, लेकिन उसके सामने जो सिचुएशन थी और जो बंदा उसे देखकर उसे पूरा यकीन था कि उसे जान से मार सकता है। दूसरी तरफ जॉन कुछ नहीं कहता और उसके पैरों के नीचे थंडर बोल्ट दिखाई देते हैं जो चमकते हैं और जोयान की आंखें चमकती हैं और वो सीधा ही व्हाइट लबादे वाले आदमी को देखता है जो पीछे की तरफ जा रहा था। जो यान उस पर्सन की तरफ देखते हुए कहता है इस पर्सन का ऑरा मुझे इतना फेमिलियर क्यों लगता है, इसे पकड़कर मुझे इसकी सोल को सर्च करना होगा। दूसरी तरफ ये सफेद वाला बंदा तुरंत ही कहता है लेकिन ये इतना पावरफुल, मुझे कहना होगा कि मैं बहुत बदकिस्मत था। दूसरी तरफ ऑब्वियसली जॉन को पता था कि इसने जो भी नक्शा पेश, पेश करने वाला है वो उसके लिए ऑब्वियसली जॉन को पता था कि ये जो नक्शा पेश करने वाला है ये उसके लिए पूरी तरीके से बेकार होगा। दूसरी तरफ जॉन जो उसका पीछा कर रहा था उसे ऐसा लग रहा होता है जैसे वो शिकार को देख रहा हो जिसका उसे जिंदा रहने देने का कोई इरादा नहीं था। हालांकि इस बंदे ने मैप देने की बात तो कही थी, लेकिन साथ ही ये पीछे हटने की भी कोशिश कर रहा होता है। और ये जो जगह थी ये काफी प्रिमिटिव जगह होती है जहाँ पे कई बड़े बड़े गड्ढे भी थे। साथ ही ये बंदा जैसे ही पीछे हट रहा होता है अचानक ही उसके स्नो व्हाइट हैंड में एक बो दिखाई देता है, क्योंकि वो जोयान को आगे बढ़ने से रोकने में कैपेबल नहीं था। वो सीधे ही धनुष की डोरी खींचता है और एक पल में हजारों आइस एरो सामने की तरफ आ जाते हैं।
और आसपास के एरिया को कवर करते हुए अचानक ही एक कोल्ड वेव चलती है, जो आइस के एरो की तरह एक लहर के साथ आगे बढ़ती है। हालांकि तीरों की इस बारिश में अनबिलीवेबल स्पीड होती है और इससे घिरा हुआ एरिया बहुत जल्दी डिस्ट्रॉय हो गया होता है, लेकिन इस टाइम पे जो यान अचानक रुक गया और एक पावरफुल सप्रेसिंग फोर्स ने उसे घेर लिया, जिससे उसे धीमा होने पर मजबूर होना पड़ा। जिसके बाद एक आवाज आती है, एक्सट्रीम आइस विंटर फॉर्मेशन। ये फॉर्मेशन स्पष्ट तौर पर उसके द्वारा बहुत पहले से बनाई गई फॉर्मेशन थी और वो जोयान को जानबूझकर इसके अंदर घुसेड़ना चाहता था। उसी टाइम पे ये व्हाइट बालों की दुकान वाले झोपड़ी वाले बंदे के चेहरे के इंप्रेशन काले पड़ चुके होते, वो अपना मुंह खोलता है और उसके मुंह से एक अजीब सी व्हाइट शटल दिखाई देती है जो चिल्लाने की आवाज के साथ जो यान की तरफ निकलती है और वो तुरंत ही कहता है जिंगजी शटल। इसकी स्पीड बेहद तेज होती है और इस टाइम पे जो यान की तरफ बढ़ रही होती है, जो कि फॉर्मेशन के अंदर होता है, उसे देखकर सफेद वाले बंदे को लग रहा होता है कि उसका निश्चित तौर पर उसका अटैक एक परफेक्ट लोकेशन पे जाकर लगेगा और जोयान का काम तमाम। साथ ही शटल जैसे ही गायब हुई होती है, यह सीधा ही सेंटर फॉर्मेशन के अंदर अपेयर होती है और जान के फोरहेड की तरफ बढ़ रही होती है। साथ ही जोयान से आधे फुट की दूरी के कम के एरिया में होती है। हालांकि जैसे ही ये जोयान की फोरहेड और आईब्रो को हिट करने ही वाली थी कि अचानक ही थंडर के पतले पतले जो धागे होते हैं वो एक साथ फ्यूज होते हुए दिखाई देते हैं और अगर आप ध्यान से ही देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये महीन धागे वास्तव में थंडरबोल्ट थे। जिसके बाद ब्लास्ट की आवाजें आने लगती हैं और आसपास का इलाका बुरी तरीके से थर्रा उठा होता है। और इस सफेद आंखों वाले सफेद बालों वाले इस बंदे की नजर के सामने जो यान अचानक ही गायब हो चुका होता है। जो देखकर ये सफेद लबादे वाला बंदा तुरंत ही कहता है कैसे, ये कैसे पॉसिबल है, जब वो मेरी फॉर्मेशन में फंसा हुआ है तो वो इतना तेज कैसे हो सकता है। उसे तुरंत ही महसूस हुआ कि उसे कि उसके बाल बिना हवा के आपस में उड़ रहे थे अपने आप, और ऐसा हवा के कारण नहीं हो रहा होता बल्कि ऐसा लग रहा था कि उसके बाल रूखे हैं और उल्टे खड़े हुए हैं। जो देखकर सफेद कपड़े वाले बंदे की आंखें सिकुड़ जाती हैं। जॉन तुरंत ही कहता है कपटी तरीके और घटिया स्ट्रेटजीज, ऐसी स्किल जो आपके चिमी क्लेन के खून के अंदर घुसी हुई है, ये आप कभी भी नहीं बदल सकते। जिसके बाद एक बंद फिस्ट को देखा जा सकता था जो तेज हवा के साथ आगे बढ़ रही होती है, जिससे सफेद कपड़े वाले इस पर्सन को अपनी छाती में हल्का सा कसाव महसूस होता है और जल्दी उसकी पूरी बॉडी का जो ढांचा होता है बिखर गया होता है। उसकी पूरी बॉडी को लगभग गोली मार दी गई होती है और सीने में एक खूनी छेद होता है जिससे उसका दिल गायब था और खून की धारा बह रही होती है। और इससे पहले सफेद कपड़ों की यह दुकान कोई भी रिएक्ट कर पाता, उसे फिर से जोर से लात मारी जाती है और जमीन में गिरा दिया जाता है, जिससे एक डेसोलेट लैंड के अंदर बड़ा सा गड्ढा बन चुका होता है। जिसके बाद तेज हवा में गरजते हुए यह सीधी एम्बेरस फिगर जो यान के सामने लटकी हुई होती है, जिससे यान की डोमेन लेवल की स्पिरिचुअल पावर संकोच नहीं करती और सीधे इसकी सोल को सर्च करना शुरू कर देती है। जहाँ तक जोंगू और बाकी के तीन की बात थी, उन पर पहले से ही साजिश रची गई थी और उन्हें कुछ मामूली चोटें आई थी, लेकिन जोयान की फाइट के दौरान वो लोग ठीक हो चुके थे। और जोयान की फाइट को देखकर ये तीनों की आंखें चमक रही होती हैं, क्योंकि जोयान ने बिना किसी देरी के बहुत ज्यादा कमिटेड तरीके से काम किया था।
हालांकि फोर्थ स्टेप का कैलकुलेशन पहले से किया गया था और उससे फायदा हुआ था, लेकिन ये स्पष्ट बात थी कि जॉन बहुत ज्यादा पावरफुल था, इतना कि उसकी कैलकुलेशन से भी ज्यादा, और वो उसकी फॉर्मेशन के अंदर से भी बाहर आ गया। तब ये बंदा तुरंत कहता, भाई मेरी बात सुनो, मेरी बात तो सुन लो भाई, भाई बस एक बार, एक बार मेरी बात सुन लो, इस बार माफ कर दो। हालांकि सफेद कपड़े वाला ये बंदा काफी मुश्किल से बोल पा रहा होता है। जहां तक जो यान की बात है, उसने उसकी सोल को खोज की। जॉन ने उसकी सोल की खोज करना जारी रखा होता है। जॉन को पता था चिमी कबीला काफी ज्यादा चालाक था, इसलिए उनकी बकवास सुनने के बजाय सीधे सोल खोजना सबसे सही तरीका है। जब जॉन उसकी सोल के अंदर एंटर करता है तो उसकी याददाश्त निकालने की कोशिश करता है तो उसमें पाया होता है कि इसकी याददाश्त को सील किया गया है और उसे फोर्सफुली तोड़ा नहीं जा सकता, क्योंकि अगर जॉन ऐसा करता है तो ये बंदा सीधे मारा जाएगा। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है निश्चित तौर पर यह चिमी क्लेन है जिसके पास अभी भी ऐसे साधन है। हालांकि जॉन को उसकी मेमोरी नहीं मिली, लेकिन फिर भी इस सोल को सर्च करते हुए जॉन ने काफी अजीब देखा था जिसने उसे चौंका दिया था, क्योंकि इसका जो ऑरा लगभग चिमी के चूजे के जैसा ही है जिसे जॉन जानता था। जॉन तुरंत कहता है अगर चिमी क्लेन की सोल एक जैसी नहीं है तो उसके सामने वाला ये सफेद कपड़ों की दुकान उसी के क्लोन में से एक होना चाहिए, जिसका मतलब था कि जॉन को पता था कि अगर ये चिमी के चूजे का क्लोन था तो फिर सफेद कपड़ों वाला पर्सन वही था, यानी कि चिमी का चूजा और उसकी रियल आइडेंटिटी और बॉडी अभी भी इसी एंशिएंट गेट के अंदर होनी चाहिए। साथ ही जगह की वीरानी ने जो यान को और भी अजीब महसूस करा होता है। हर जिंदा चीज यहाँ पे सूख चुकी होती है, जमीन पर घास का एक भी तिनका नहीं था। और इतना ही नहीं, इस जगह पर हेवन अर्थ की स्पिरिचुअल एनर्जी का भी कोई ओरिजिन नहीं। ये बहुत लो लेवल पर पहुंच चुकी होती और इस लेवल की कमी अनबिलीवेबल थी। कोई क्लस्टर या एनर्जी नहीं होती जैसे कि इसे जानबूझकर अब्जॉर्ब कर लिया गया हो। हालांकि इस व्हाइट कपड़े वाले बंदे ने इतने डिसाइडिंग तरीके से अटैक क्यों किया, उसका मोटिव क्या था, इसका पता नहीं लगाया जा सकता था, क्योंकि इसकी सोल को सर्च करने का कोई तरीका नहीं था। इस तरीके से जोयान उसके हाथ की स्टोरी रिंग छीन लेता है, जिसमें सील को तोड़ने के बाद जो अंदर की चीजें देखता है जो काफी ज्यादा गरीबी वाली होती हैं, और ये गरीबी उजाड़ जगह की तरह होती है जहां घास का एक तिनका भी नहीं था। उसी टाइम पे जोंगो और बाकी के लोग जोयान के पास आ जाते हैं जो तुरंत ही कहते हैं वास्तव यहाँ पे क्या हुआ। तभी जो यान बड़बड़ाता है और जोंगो भी इस टाइम पे इस प्लेस को देख रहा होता है, लेकिन उसे कोई हैरानगी नहीं हुई थी, बल्कि उसकी आंखें काफी थॉटफुल लग रही होती हैं। वो तुरंत ही कहता है मैंने चीमी क्लेन के बारे में सुना है, इस क्लेन ने एक बार दुनिया के एक टुकड़े को डिवाइड कर दिया था और अंत में सब कुछ वहां पे समाप्त हुआ। और यही वो टाइम भी था जब immortal monster ancient world resources के लिए भूखा था और उसने इसके लिए सिनेक्सी के ऊपर अटैक करना भी स्टार्ट किया था। हालांकि बैटल के बाद अंत में इमोर्टल मॉन्स्टर एंशिएंट वर्ल्ड हार गया, जैसे रिसोर्सेस और भी ज्यादा रेयर हो गए। साथ ही चालाक चीमी क्लेन ने रिसोर्सेज को लूटने के लिए अलग अलग फैमिलीज में घुसपैठ की, जिससे इमोर्टल मॉन्स्टर एंशिएंट वर्ल्ड के पावरफुल लोग इकट्ठा हुए और चीमी क्लेन के खिलाफ एक अभियान चलाया और गला घोटने वाली फाइट हुई। तब से इमोर्टल मॉन्स्टर एंशिएंट वर्ल्ड में अनगिनत फैमिली द्वारा चिमी क्लेन से नफरत की जाती है, जिसके बाद जैसे जैसे टाइम बीतता गया, चिमी क्लेन धीरे धीरे गायब होता गया एमोर्टल मोस्टर एशियन वर्ल्ड से, और अब तक एमोर्टल मोस्टर एशियन वर्ल्ड में अब चिमी क्लेन मौजूद नहीं है। साथ ही अफसोस की बात है कि जब चिमी क्लेन अपने एक्सट्रीम पर था तब मेरा जन्म भी नहीं हुआ था। इस पावरफुल क्लेन के बारे में मैंने केवल सुना है, वो भी तब जब मेरी पावर में सुधार हुआ, लेकिन तब तक सब कुछ इतिहास बन चुका था। भले ही वो बहुत पावरफुल क्यों ना हो, टाइम रिवर के अंदर सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएगा। वो तुरंत कहता है चिमी क्लेन। उस टाइम पे चिमी क्लेन अपने ग्रेट ग्रेट पावर के ओरिजिन में था। उसने काफ़ी स्ट्रॉन्ग लोगों को मजबूर किया, उनके पास रिसोर्सेज की कोई आपूर्ति नहीं थी, इसीलिए उनकी ये हालत हुई। जोंग यहाँ धीरे धीरे कह रहा होता है और चिमी क्लेन के डिस्ट्रक्शन के बारे में बता रहा होता है। वो बताता है कि चिमी ओरिजिन क्लेन गॉड क्लेन से आ, चिमी के जो चूजे हैं वो ओरिजिन क्लेन से काफ़ी ज़्यादा अलग हैं। ग्रेट वर्ल्ड के जो ओरिजिन किंग होते हैं वो डिस्ट्रॉय हुए क्योंकि वो बहुत पावरफुल और ईगोइस्टिक थे। हालांकि चिमी भी बहुत पावरफुल था, लेकिन उनका जो ओरिजिन था वो एक हनी ट्रैप जैसा था। साथ ही स्ट्रॉन्ग लोगों की बॉडी को कैप्चर करने में माहिर थे और खुद को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उनके पास कई क्लोन थे, इसीलिए इसके रिजल्ट के साथ उनके पास कुछ खतरनाक सिचुएशंस और पोजीशंस भी थी। एग्जाम्पल के लिए एक पावरफुल सेक्ट में उनके सेक्ट लीडर का बिहेवियर अचानक ही बदल गया था और बाद में पता चला कि चिमी क्लेन द्वारा उनके पैट्रियार्ट को छीन लिया गया, जिससे जो सेक्ट था उसे डिवाइड हो गया करना पड़ गया था। इमॉर्टल मोस्ट एंशिएंट वर्ल्ड में फैमिली का जो वर्चस्व है उसमें टाइम के साथ फैमिली के एंसेस्टर्स की बॉडी को जब्त करने की जो घटनाएं थी वो बढ़ने लगी, जिसने और ज़्यादा नाराज स्ट्रॉन्ग लोगों को नाराज किया। यहाँ तक कि कुछ फैमिलीज ने तो इसे खून के झगड़े के तौर पर एक्सेप्ट किया। और इमॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड की पूरे के पूरे वर्ल्ड ने चिमी के कैंसर को और उसके टॉर्चर को झेलते हुए आखिरकार उन्हें पूरी तरीके से खत्म करने का डिसाइड किया, जिसके बाद एक ग्रेट बैटल स्टार्ट हुई और इस कैंसर को पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है फिर इस टाइम पे हम जिस वर्ल्ड में हैं वो असली है या नकली। जो देखकर जोंगू तुरंत ही कहता है ग्रेट वर्ल्ड केवल रूमर्स में है, मैंने सुना कि बहुत टाइम पहले यह ढह चुका है और अगर ये प्लेस ग्रेट वर्ल्ड है तो मुझे लगता है कि इसके सच होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। जोंगू थोड़ा सा हैरान होता है और एक्सप्लेन करता है इस जगह के बारे में। जॉन भी यहाँ चारों तरफ देखता है भले ये जगह सच थी या नहीं, लेकिन यहाँ पे एंटर होने के बाद वो चिमी क्लेन के बारे में जान सकता था। हालांकि उसके पास चिमी क्लेन का खून तो नहीं है, लेकिन डेमन गॉड ने चिमी क्लेन की बॉडी कैप्चरिंग टेक्निक जॉन को दी हुई है, इसलिए जॉन के पास भी चिमी क्लेन की बॉडी कैप्चरिंग टेक्निक है जिसका वो यूज कर जिसका वो यूज कर सकता है। हालांकि उसका कोई वंश नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि चिमी क्लेन के साथ उसका अभी भी एक अनप्रेडिक्टेबल लक है जो कि जुड़ा हुआ है। और जैसा कि झोंगू ने कहा कि यह मामला है कि चिमी क्लेन गायब हो चुका है, वो अभी भी निश्चित नहीं था क्योंकि इतिहास हमेशा ही जीते हुए लोगों द्वारा लिखा जाता है।
जिमी क्लेन अभी भी इतना पावरफुल और शक्तिशाली था कि लोगों की लालच को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता था, फिर भी उसका अंत ऐसा होना और इतनी आसानी से होना जॉन को समझ नहीं आ रहा था। जॉन तुरंत ही कहता है क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि वास्तव में जिमी क्लेन सभी की आलोचना का शिकार बन गया था या फिर कोई और कुछ सीक्रेट छिपा रहा है। हालांकि यहाँ पहुंचने के बाद जॉन इन कुछ चीजों को पता लगाना चाहता था और यदि पॉसिबल हो सकता है तो वो अपनी बॉडी कैप्चरिंग टेक्निक की पावर को बढ़ाने की भी कोशिश करना चाहेगा, क्योंकि डेमन गॉड द्वारा दी गई बॉडी कैप्चरिंग टेक्निक हालांकि बहुत मजबूत है, लेकिन बॉडी को कैप्चर करने के बाद यह बाद में जो यान की स्पिरिचुअल पावर पर ज्यादा डिपेंड करती है। और अगर आपने पहले से इसमें एंटर कर लिया तो स्टेप बाय स्टेप आपको इसमें नजर डालनी होगी और खुद से समझना होगा कि आखिरकार इस टेक्निक में और क्या-क्या चीजें जो अभी भी वो मिस कर रहा है, जो कि जॉन को यहाँ पे जानने को मिल सकती हैं। तभी जॉन कहता है कि ऑल्स एंड डेमन रियलम ने आपको कोई मिशन नहीं दिया, और जॉन जोंगू की तरफ देखते हुए पूछता है, जो देखकर जोंगू तुरंत ही कहता है इस जगह पर इंटर होने के बाद इस टाइम पे कोई भी सुराग नहीं है। तभी जॉन कहता है हाँ, इसीलिए हमें सुराग देखने के लिए देखना होगा कि हमें क्या काम दिया गया है, साथ ही सुरागों को फॉलो करते हुए हम आगे बढ़ेंगे और वैसे ही बेहतर होगा अगर हम मिशन को पूरा कर सकें, क्योंकि वैसे भी जो हेवनली डेमन वर्ल्ड है उसमें कई आइटम है जिनके लिए कंट्रीब्यूशन पॉइंट की जरूरत है, जिनमें डॉग आई की बॉडी पार्ट उनमें से एक था जिसके लिए जॉन को अभी भी कंट्रीब्यूशन पॉइंट की जरूरत थी। हालांकि एशियन गेट के अंदर एंटर होते ही बेवजह साजिश रची गई और अगर जोयान ने उन्हें याद नहीं दिलाया होता तो जोंगू को यह चीज तो अभी याद ही नहीं होती। जोंगू तुरंत ही अपने हाथ को पलटता है और उसके हाथ में वही जेट स्लिप दिखाई देती है जो उसे लुया ने दी होती है, जिसके बाद वो सीधे ही जोयान को सौंप देता है, क्योंकि अब खुद को उसे छिपाने की और जरूरत नहीं थी, क्योंकि जोंगू यहाँ पे समझता है कि असली बास यहाँ पर कौन है। जॉन जेट स्लिप पर अपनी सोल को तुरंत ही डुबोता है और इस समय जोयान ने जेट स्लिप में कुछ अजीब देखा होता है जो कि एक सोल की ब्रीथ होती है, यानी सोल का ऑरा, लेकिन ये केवल कुछ मूवमेंट के लिए होता है। उसी टाइम पे एशियन गेट के बाहर एजोर कंपास पर क्रॉस लेके बैठी हुई एक खूबसूरत फिगर अपनी आंखों को खोलती है और तुरंत ही कहती है, जैसा कि उम्मीद थी, लेकिन आप है कौन? उसकी आंखें टिमटिमा रही होती हैं, साथ ही उसकी शकल पर कोई भी अजीब इंप्रेशन नहीं होते, लेकिन उसकी भौहों के बीच से उसका जो बिहेवियर था वो शो हो रहा होता है अनबीटेबल और काफ़ी रेयर। जिसके बाद अचानक ही एक गोल्डन लाइट आती है जो कि युआन की बॉडी के ऊपर साइन होती है और युआन की बॉडी अचानक ही गायब हो चुकी होती है, जो देखकर वेई फेंग और लुया दोनों ही चौंक चुके होते हैं। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि कियानिंग यानी युआन वास्तव में एशियंट गेट के अंदर इंटर करना चाहेगी। जिसके बाद वेई फेंग और लुया एक दूसरे की तरफ देखते हैं। उनमें से कोई भी इंटर नहीं करना चाहता क्योंकि कोई नहीं जानता कि एशियंट गेट क्या है। वे केवल ये जानते हैं कि इसमें बहुत से लोग इंटर करते हैं लेकिन बहुत कम लोग ही आसानी से बाहर आ पाते हैं। हालांकि ये बहुत खतरनाक जगह नहीं है, फिर भी वे दोनों जोखिम नहीं लेना चाहते थे। और इस बात का उल्लेख करने की तो कोई जरूरत ही नहीं कि उनके हाथों में मॉर्टल मोस्ट एशियंट ऑर्डर नहीं है, इसीलिए वो केवल यहाँ पे रुक सकते हैं। लेकिन कंपास पर बैठी हुई युआन की फिगर को गोल्डन लाइट ने चूज किया था और वो सक्सेसफुली एशियंट गेट के अंदर एंटर हो चुकी थी।
इसीलिए वो चाह कर भी इसमें कुछ कर नहीं सकते थे। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। Bye bye three family, good morning.